दोस्तों, अगर आपने न्यू voter id card के लिए online अप्लाई किया हुआ है या फिर आप पुराने voter id card में किसी प्रकार का करेक्शन किया हुआ है तो ऐसे में जो है आप किस प्रकार से अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे कि आपका जो voter id card है वो बना हुआ है या रिजेक्ट हुआ है या आपका जो एप्लीकेशन का स्टेटस है वो कहाँ तक पहुँचा हुआ है, तो ये सारा जानकारी आप अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से चेक कर सकते हैं। तो कैसे आप पता करेंगे कि आपका voter id card बना हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, जिसकी कंप्लीट जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए बिना देरी के आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको voter id card का application status check करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिस एप्लीकेशन का नाम है वोटर हेल्पलाइन। तो दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से आप डायरेक्ट इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं या प्ले स्टोर पर भी सर्च करेंगे वोटर हेल्पलाइन तो आपके सामने ये एप्लीकेशन शो हो जाएगा, जहां से भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। इसे जब आप ओपन करेंगे तो इस प्रकार से इसका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों, इस एप्लीकेशन को ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में थ्री लाइन मिलेगा, इस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा और अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से लॉगिन वाला पेज ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। यहाँ पर वही मोबाइल नंबर इंटर कीजिएगा जो मोबाइल नंबर आपका इसके साथ रजिस्टर्ड होगा। यानी कि दोस्तों, वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन के साथ आपका जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर आप इंटर कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप पासवर्ड इंटर कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अगर आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो यहाँ पर आपको नीचे में फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से आप अपना पासवर्ड फॉरगेट भी कर सकते हैं। या अगर आप वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन का न्यू यूजर है तो यहाँ पर आपको नीचे में एक न्यू यूजर का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन भी इस पर कर सकते हैं। तो हमारे पास पहले से ही इसका यूजर आईडी और पासवर्ड है, तो चलिए हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड इंटर कर देते हैं। उसके बाद हम सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पर आपको इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको लॉगिन नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप इस वेबसाइट पर लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से नीचे में थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, इसी थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिर से स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है।
अब यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार से इसका इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर आपको सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा इंटर रेफरेंस आईडी का। तो यहाँ पर आपको रेफरेंस आईडी डालना है। तो यहाँ पर आप वही रेफरेंस आईडी इंटर कीजिएगा जो रेफरेंस आईडी आपने न्यू voter id card के लिए जब रजिस्ट्रेशन किए होंगे उस समय आपको मिला होगा, या फिर आप पुराने voter id card में किसी भी प्रकार का करेक्शन किए होंगे तो उस समय आपको एक रेफरेंस आईडी मिला होगा, जिस रेफरेंस आईडी को यहाँ पर आपको इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट स्टेट का, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रैक स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे में आपके एप्लीकेशन का स्टेटस शो हो जाएगा, जहाँ पर आप सारी जानकारी को देख सकते हैं कि आपका जो एप्लीकेशन है वो कहाँ से रिजेक्ट हुआ है, कहाँ से वेरीफाई हुआ है, कहाँ से अभी वेरीफाई होना बाकी है। ये सारा जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे तो हम एक एप्लीकेशन का स्टेटस चेक किए हैं, जहाँ पर इसका जो फॉर्म है वो इक्कीस दस दो हज़ार तेईस को सबमिट हुआ था। उसके बाद यहाँ पर जो इससे आगे का कोई भी प्रोसेस अभी नहीं हुआ है, ये सारा प्रोसेस जो है अभी कंप्लीट होना बाकी है। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे तो बीएलओ के पास जो है अभी जाना बाकी है, उसके बाद फील्ड वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद जो है एक्सेप्ट या रिजेक्ट होगा। तो इस प्रकार से जो आप बड़े ही आसानी से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर सकते हैं कि आपने जो है न्यू voter id card के लिए online अप्लाई किया था या फिर आप पुराने voter id card में किसी प्रकार का करेक्शन किया था तो आपका जो एप्लीकेशन का स्टेटस है वो क्या है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।